आउम शांतिंग आज तेरहा जन्वरी दोहजार चौबिस बाबा के ये महवाक्षे हैं मिथे बच्चें मनुष्य शरीर की उन्नती का प्रबंध रचते आत्मा की उन्नती वचड़ती कला का साधन बाप ही बतलाते हैं यह बाप की ही रिस्पोंसिबिलिटी है प्रश्न है सदा बच्चों की उन्नती होती रहे उसके लिए बाप कौन-कौन सी श्रीमत देते हैं उत्तर है बच्चे अपनी उन्नती के लिए टहला सदा याद की यात्रा पर रहो याद से ही आत्मा की जंक निकलेगी दूसरा कभी भी बीती को याद नहीं करो और आगे के लिए कोई आश ना रखो तीसरा शरीर निर्वाह के लिए कर्म भले करो लेकिन चूभी टाइम मिले वह वेस्ट नहीं करो बाप की जाद में टाइम सफल करो चाथा कम से कम आठ घंटा इश्वरिये सेवा करो तो तुम्हारी उन्नती होती रहेगी धालना के लिए मुख्य सार है पहला कम से कम आठ घंटा इश्वरिये गवर्नमेंट की सर्विस कर अपना टाइम सफल करना है बाप जैसा गुणवान बनना है दूसरा जो बीता उसे याद नहीं करना है बीती को बीती कर सदेव हर्षित रहना है ड्रामा पर अडोल रहना है बरदान है संकल्प बोल और कर्म के व्यार्थ को समर्थ में परिवर्थन करने वाले होली हंस भावर होली हंस का अर्थ है संकल्प बोल और कर्म के व्यार्थ को समर्थ में परिवर्थन करने वाले क्योंकि व्यर्थ जैसे पत्थर होता है पत्थर की वैल्यू नहीं रत्न की वैल्यू होती है Holy Hans फोरन परक लेता है कि ये काम की चीज नहीं है ये काम की है कर्म करते सिर्फ यह स्मृति इमर्ज रहे कि हम राजयोगी नौलिजफुल आत्माई रूलिंग और कंट्रोलिंग पावर वाली है तो व्यर्थ जा नहीं सकता यह स्मृति Holy Hans बना देगी स्लोगन है जो स्वयम को इस देही रूपी मकान में महमान समझते है वही निर्मोही रह सकते है अव्यक्ति रौम शाथे रूम शाथे पावर। यहीं सकते है तो वह स्वयम को अव्यक्ति जज वाज पर फ्त्माई जो वहाथे पस्वयल यहाथे लूम को झाल झाल